हाय फ्रेंड्स, आज हम KGF 2 का जो हीरो है YASH यानी ROCKY BHAI का थ्री डी फेस का जो toolpath बनेगा वो कैसे बनेगा आज दिखाएँगे। तो सबसे पहले हम 18 इंच बाई 22 इंच का एक पेज ले रहे हैं। फिर ओरिजिन लेफ्ट साइड कॉर्नर से सेट करके यूनिट को मिलीमीटर में कन्वर्ट कर दे रहे हैं। ओके। फिर विंडोज में जाके टाइल वर्टिकली करके दोनों व्यू को एक साथ देख लेते हैं। फिर रिलीव ऑप्शन में जाके इंपोर्ट और वो वाला थ्री डी सिलेक्ट करके ओपन कर देते हैं। फिर इसका हाइट देखिए 20 एम एम है, इसको हम पेस्ट कर देते हैं, क्लोज। इसके बाद ये जो लाइन है इस लाइन को हम अनग्रुप ऑल कर देते हैं। फिर ऑफसेट सिलेक्ट करके इनसाइड में एक एम एम दे के ऑफसेट में क्लिक कर देते हैं। बाहर वाला जो आउटलाइन है उसको हम डिलीट कर देते हैं और अंदर वाला आउटलाइन को सिलेक्ट करके हम toolpath बनाते हैं। तो इधर toolpath में जाके सबसे पहले लाइन चेक करने वाला toolpath चलाएँगे। तो इनसाइड सिलेक्ट करके फिनिश डेप्थ रखते हैं पॉइंट फाइव एम एम और इधर सिक्स एम एम एंड मिल रख के एडिट ऑप्शन में जाके point five M M step down दे रहे हैं। इसके बाद सेटअप ऑप्शन में जाके इधर हमारा मटेरियल है 40 एम एम, तो 40 एम एम लिख के ओके कर देते हैं। फिर इधर नाउ ऑप्शन पे क्लिक, इसके बाद क्लोज। इसके बाद क्या करेंगे हम जे ड्राफ्टिंग करेंगे। तो जे ड्राफ्टिंग वाला toolpath सिलेक्ट करके सिलेक्टेड वेक्टर सिलेक्ट कर देंगे और इधर जाके हम छः एम एम एडमिन लेंगे और पाँच एम एम स्टेप डाउन देके ओके कर देंगे। फिर नाउ ऑप्शन पे क्लिक। इधर तीन बार स्लाइसिंग होगा और लास्ट वाला बचा रहेगा। इसके बाद हम इसको क्लोज कर देंगे।
लास्ट में है थ्री डी toolpath का मशीन रिलीफ वाला ऑप्शन। इधर सिलेक्टेड वेक्टर सिलेक्ट करके सिलेक्ट ऑप्शन में जाएँगे, इसको रास्टर में जीरो डिग्री में काटेंगे। इधर जाके हम तीन एम एम बॉल नोज सिलेक्ट करेंगे, फिर एडिट ऑप्शन में जाके इधर स्टेप डाउन पॉइंट फाइव रखेंगे, ओके सिलेक्ट, ये ऐसा रहेगा मटेरियल सेटअप। फिर नाउ ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। अभी हम सिमुलेशन को चेक करेंगे। सबसे पहले ये लाइन चेक वाला, इसके बाद जेड रफिंग वाला, इसके बाद में लास्ट में थ्री डी फिनिशिंग का toolpath. तो इस तरह से हम toolpath बना के थ्री डी कटिंग कर सकते हैं। देख रहे हैं। Thank you friends, best of luck.